नमस्कार, मैं हूँ kumargajender, janpathonthespot में आपका स्वागत है। हमारे एक दूसरे social media platform podcast with kumargajender में भी आपका स्वागत है, जहाँ आप हमें सुन सकते हैं। दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री arvindkejriwal का sheeshmahal जो है, जो बंगला है, उसकी चर्चा तो आपने लगातार सुनी ही होगी, लेकिन शीश महल का विवाद arvindkejriwal का पीछा छोड़ता नजर नहीं आ रहा है। कभी आतिशी उसकी चाबी के लिए लड़ती हैं, कभी सारे बंगले को तहस-नहस करने की बात होती है, और अब एक बार फिर से दिल्ली के अंदर, यानी कि दिल्ली विधानसभा में जो नेता प्रतिपक्ष हैं, LOP, leader of opposition Vijendra Gupta ने एक बार फिर से आरोप लगाए हैं शीश महल को लेकर। इस कड़ी में विजेंद्र गुप्ता आज शीश महल के बाहर जा पहुँचे और उन्होंने वहीं पर मीडिया को संबोधित करते हुए कई बड़ी बातों से पर्दा हटाया, जिनमें से सबसे बड़ी बात यह है कि दिल जो arvindkejriwal एक समय पर राजनीति में आने से पहले उस वक्त तत्कालीन जो दिल्ली की मुख्यमंत्री शीला दीक्षित थी उन पर आरोप लगाया करते थे और उनके एयर कंडीशंस उस बंगले में जो एयर कंडीशन लगे हुए थे मोतीलाल नेहरू मार्ग पर, जो अभी जिसमें आतिशी मार्लेना रहती हैं, उसके एसी गिना करते थे। तेरह एसी लगे हैं जी, चौदह एसी लगे हैं जी। बताइए, एक मुख्यमंत्री के घर में इतना एसी, आपके घर में कोई एसी है? पैसा लिया जाता है, वहाँ पर मुफ्त में लगे। ये सारे जुमले, ये सारी बातें arvindkejriwal जनता के बीच में जाकर कहा करते। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी, जैसा कि लीडर अपोजिशन विजेंद्र गुप्ता आरोप लगा रहे हैं, arvindkejriwal करीब आठ एकड़ के बंगले में रहते हैं, आठ एकड़ के बंगले में। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है, जरा सोचिएगा, ये आठ एकड़ करीब दस पैंतीस हजार गज, चालीस हजार गज का जो बंगला है, ये arvindkejriwal वाला बंगला नहीं है। जिसके अंदर मुख्यमंत्री आए थे वो बंगला नहीं है, वो केवल दस हजार गज का बंगला था। लेकिन इसे कब्जा करते करते अंदर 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 इसे इतना बड़ा कर दिया गया कि आज ये चालीस हजार गज में है। और करीब चालीस हजार गज का मतलब होता है आठ एकड़ के अंदर arvindkejriwal अकेले रह रहे हैं। वो arvindkejriwal जो शीला दीक्षित पर और दूसरे नेताओं पर आरोप लगाते थे, देखो जी कैसे रहते हैं ये नेता, देख लिया जी, पंद्रह एसी लगे हैं, ते, तेरह एसी लगे हैं। देखो जी, टेलीफोन का बिल, बिजली का बिल सब जनता भरती है। आज वही arvindkejriwal आठ एकड़ के बंगले में रहते हैं। आप ये समझिए, आज जो नेता विपक्ष हैं उन्होंने arvindkejriwal की पोल खोल कर रख दी है। एक बार फिर से ये पूरा माहौल, पूरा मामला गर्मा गया है और मामला इस कदर गरमाया है कि arvindkejriwal की तरफ से कोई जवाब देने नहीं आया इस पूरे मामले में, अभी तक सामने नहीं आया। लेकिन सबसे बड़ी हैरानी की बात एक और है जो आज विजेंद्र गुप्ता ने सचमुच इसका खुलासा किया है कि आज sheeshmahal को अलॉट हुए पाँच दिन गुजर चुके हैं। जिस sheeshmahal के लिए आतिशी मार्लेना खुद अपना बोरिया बिस्तर लेकर आ गई थी sheeshmahal में रहने, जो सुनीता केजरीवाल और arvindkejriwal है, उन्होंने स्पेशल कमिश्नर को, स्पेशल सेक्रेटरी को चाबी दी, सौंप दी और उसे छीन के अपने साथ ले गए। और बाद में वो आतिशी मार्लेना उस चाबी को लेकर sheeshmahal में अपना सामान रख के घुस गई। लेकिन आज पाँच दिन हो गए हैं अलॉट हुए इस बंगले को, आतिशी मार्लेना अभी तक उस बंगले में आई नहीं। ये अपने आप में बड़ी बात है। तो आखिर क्या चीज छिपाने के लिए, क्योंकि अब अलॉटमेंट हो गई, अब तो कोई आ नहीं सकता उसमें। देखिए, अगर जब तक अलॉटमेंट नहीं हुआ था ना बंगले का, तब तक उसमें कोई भी आ सकता था या किसी को भी अलॉट हो सकता था बंगला। परंतु जब अलॉट हो गया आतिशी मार्लेना के नाम से, तो अब उसमें कोई नहीं आ सकता। तो आज पाँच दिन गुजर गए, लेकिन आतिशी मार्लेना अभी तक जो डब्बों के बीच में बैठी हुई थी, बंधे हुए सामान के बीच में बैठ के काम करने के नौटंकी कर रही थी, वो अभी तक इस बंगले में आई नहीं है। एक बात ये। दूसरी बात ये, आज जो विजेंद्र गुप्ता ने कहा वो बड़ा गंभीर मामला है। वो कहते हैं पूर्व मुख्यमंत्री arvindkejriwal का आवास sheeshmahal six flag staff road, जिसमें अवैध तरीके से निर्माण किया गया है। sheeshmahal मूल रूप से दस हजार गज में था और जिसमें छह फ्लैग, फ्लैग स्टाफ रोड से सटे पैंतालीस और सैंतालीस राजपुर रोड स्थित आर एट टाइप वी के फ्लैट तोड़कर वह एट ए और एट बी के दो बंगलों को मिलाकर sheeshmahal को लगभग पैंतीस हजार गज यानी करीब आठ एकड़ के विशाल क्षेत्र में तब्दील कर दिया गया और आलीशान महल में वहाँ पर, वहाँ पर बनाकर खड़ा कर दिया गया।
इसके अलावा भवन उपनियमों के अंतर्गत ना तो अधिकतम ग्राउंड कवरेज और ना ही अधिकतम एफएआर की सीमाओं का पालन किया गया। तुगलकी आदेश जारी किया गया है, किया गया था और पूरे प्रशासन से ने सरेंडर कर दिया और नियमों की जमकर धज्जियाँ उड़ाई गई। यहाँ अपने आप को कट्टर ईमानदार बताने वाले arvindkejriwal, क्या ये बेमानी का एक ज्वलंत उदाहरण नहीं है? धोखाधड़ी पार्टी लगातार दिल्ली की जनता को धोखा दे रही है और ईमानदार होने का लगातार दावा कर रही है। यानी कि कितने सारे जो रेनोवेशन का भी अगर जिसका जिक्र करते हैं arvindkejriwal, अगर उसको भी मान लिया जाए तो आप इसमें arvindkejriwal से दिल्ली की जनता जो सवाल पूछती है वो ये पूछती है कि ये जो बंगले थे सैंतालीस, पैंतालीस, सैंतालीस और एट ए एट बी, ये बंगले कहाँ गए? यानी कि इनको तोड़कर इस sheeshmahal में मिला लिया गया और एक आलीशान बंगला यहाँ पर खड़ा कर दिया गया। जैसा कि अजय माकन कहते हैं, 171 करोड़ रुपए खर्च किए गए इस पूरी कवायद पर। फिर एक बार सुनिए, 171 करोड़ रुपए खर्च किए गए इस पूरी कवायद पर, जिसमें इंक्लूड वो ये भी करते हैं जो अधिकारी यहाँ पर रहा करते थे उनको खेल गाँव में शिफ्ट कर दिया गया। तो ये सारा करीब 171 करोड़ रुपए का घोटाला हुआ था और आज विजेंद्र गुप्ता ने एक बार फिर से धज्जियाँ उड़ाकर रख दी arvindkejriwal की उस ईमानदार छवि। एक बार सुनिए कि विजेंद्र गुप्ता असल में कह क्या रहे हैं और वो sheeshmahal के बाहर खड़े हुए हैं, वहीं से उन्होंने अपना लाइव दिया है। एक बार सुनिए क्या कहते हैं।
एक तरफ तो वो इलीगली इसको ऑक्यूपाई कर रही थी, केजरीवाल जी भी डायरेक्ट चाबी उनको दे रहे थे, वो भी एक गैर कानूनी काम था। अब पीडब्ल्यूडी ने विधिवत सील करके एक पोजीशन लिया और कागज तैयार सारे तैयार किए और फिर ऑफर दिया है। आज ऑफर दिए हुए पांच दिन से ज्यादा हो गए हैं। आम आदमी पार्टी को सांप सूंघ गया है। आतिशी जी, स्पष्ट करिए स्थिति कि आपने अभी तक इस पूरे मामले में, जिसको आप इतनी जल्दी थी आपकी सामान लेकर आ गई और आपने कहा कि मैं सड़क पर हूं और मेरा जो, आ, मुझे घर से काम करना पड़ रहा है और डब्बे भी रख के आप बैठी थी, तो आज जब आपको अलॉटमेंट हो गई है तो आपने अभी तक अपनी स्थिति स्पष्ट क्यों नहीं की है? हम चाहते हैं स्थिति स्पष्ट करें, क्योंकि हमें मालूम है आपके लिए एक तरफ कुआं और एक तरफ खाई है। क्योंकि अगर आप एक्सेप्ट करती हैं तो सारे देश को, दिल्ली को पता लगेगा ये जो बंगला है, ये sheeshmahal, ये चालीस हजार गज में है इस समय। इसमें आठ जो टाइप फाइव फ्लैट थे जिसमें जजेस रहते थे, जो पंद्रह हजार गज के करीब एरिया था, उसको भी केजरीवाल जी ने खाली करवा लिया और छह फ्लैग स्टाफ रोड में उसको मिला लिया। फिर उसी तरह से आठ ए और आठ बी जो लगभग दस हजार गज से ज्यादा है, जिसमें भारत के पूर्व गृह सचिव मिस्टर भल्ला और जो चीफ सेक्रेटरी हैं अभी मनीष गुप्ता जी, वो यहाँ रहा करते थे, आ, उनको उनसे भी खाली कराया गया और उसको भी मुख्यमंत्री केजरीवाल ने अपने घर का हिस्सा बना लिया। इसके लिए लेआउट अमेंड नहीं किया, इसके लिए कोई बिल्डिंग प्लान सैंक्शन नहीं किया, इसके लिए कि ग्राउंड कवरेज जितनी अलाउड है उसका उसका कोई नियम कानून का पालन नहीं किया। एफएआर जो है जितना अलाउड है उतने एफएआर से बाहर चले गए। यानी कि पूरे नियमों को धता बताकर एक ऐसा साम्राज्य स्थापित किया जो झूठ और भ्रष्टाचार पर स्थापित था। केजरीवाल जी आज बोलते हैं कि हम ईमानदार हैं, लेकिन भ्रष्टाचार का सबसे बड़ा सबूत आपके सामने है। और इस पूरे मामले में आम आदमी पार्टी बेनकाब हो गई है, पूरी जनता के सामने एक्सपोज हो गई है और sheeshmahal की कहानी अब दिल्ली के लोगों की जुबां पे है और लोग सवाल कर रहे हैं इनसे कि आप बताइए कि चालीस हजार गज दस आठ से दस एकड़ जगह में आप रह रहे हैं, रहना चाह रहे थे। तो ये जो मानसिकता है, भ्रष्टाचारी मानसिकता, इसके कारण ये सारी स्थिति उत्पन्न हुई है। और इस पूरे मामले की हम सेंट्रल विजिलेंस कमीशन से जांच की मांग करते हैं। मैंने सेंट्रल विजिलेंस कमीशन को पत्र लिखा है और उनसे जांच की मांग की है। बहुत जल्द इस पूरे मामले की जांच होगी।
इसमें जांच आरोप क्या है, क्योंकि ये तो पहले से मामला चल रहा है एक जो जांच के घेरे में।
इसमें इसमें सेंट्रल विजिलेंस कमीशन में जो हमने कंप्लेंट दी है उसमें हमारा ये कहना है कि किस तरह से लेआउट अमेंड किए बगैर इन्होंने जो संपत्तियां छह फ्लैग स्टाफ रोड का हिस्सा बनाई, sheeshmahal का हिस्सा बनाई, जो बिल्डिंग बनाई उसका बिल्डिंग प्लान सैंक्शन नहीं कराया, जो एफएआर आपने जितना अलाउड था उससे कहीं ज्यादा एफएआर, ग्राउंड कवरेज जो मिनिमम या मैक्सिमम ग्राउंड कवरेज है उससे ज्यादा आपने कवरेज की और आप जो इसका एक्सपेंशन कर रहे थे आपने एडिशन एंड ऑल्ट्रेशन के नाम पर वर्क ऑर्डर किया, तिरपन करोड़ रुपए इस पर खर्च किया, लेकिन वास्तविकता में इसको आपने रेज किया पूरा और नए सिरे से पूरा ये sheeshmahal खड़ा किया।
आपने सुना होगा कि केजरीवाल की ईमानदारी की और arvindkejriwal के sheeshmahal की धज्जियां उड़ाकर रख दी हैं। सचमुच दिल्ली की जनता को ये सब चीजें ध्यान में रखनी चाहिए। हम सवाल arvindkejriwal से इसीलिए पूछते हैं क्योंकि केजरीवाल राजनीति में साफ सुथरी राजनीति की बात कहकर आए थे, बेईमानी को हटाकर ईमानदारी की बात कहकर आए थे। हमें तो दो कमरों का फ्लैट दे दीजिएगा जी, ये बात कहकर आए थे, सुरक्षा तो मैं लूँगा ही नहीं, मुझे क्या जरूरत है जी सुरक्षा की जी, ये बात कहकर आए थे। लाल बत्ती कल्चर का क्या मतलब है, मैं, मैं कोई वीवीआईपी थोड़ा हूँ, तो ये बात कहकर आए थे। लेकिन आज वो सब कुछ arvindkejriwal ने किया जिसको वो कभी कस्में खाकर आए थे कि मैं ये काम नहीं करूँगा। आप सोचिए, आज arvindkejriwal एक्सपोज हो चुके हैं, दिल्ली की ही राजनीति नहीं देश की राजनीति में एक्सपोज हो गए हैं। इसके अलावा यही कारण है कि चाहे जम्मू कश्मीर हो, चाहे हरियाणा का चुनाव हो, चाहे दिल्ली में लोकसभा में चुनावों में सुपड़ा साफ हो arvindkejriwal का, ये सब इसका उदाहरण है कि आज arvindkejriwal की छवि दिल्ली की जनता में खत्म हो चुकी है और वो, वो एक करप्ट नेता, एक भ्रष्ट नेता और भ्रष्ट पार्टी के रूप में एस्टेब्लिश हो चुके हैं। अब उनका कोई दांव जनता पर चलने वाला नहीं है, क्योंकि उन्होंने जो भ्रष्टाचार किया था उसका जीता जागता उदाहरण है sheeshmahal, जीता जागता उदाहरण है शराब घोटाला। आने वाले समय में arvindkejriwal का बाकी जो जीवन है व्यतीत होगा तिहाड़ जेल के अंदर, जैसा कि आप लालू प्रसाद यादव को देख रहे हैं। थोड़ा समय लगता है कानूनी प्रक्रिया में, लेकिन होता जरूर है। बहरहाल अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगे तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें, इससे हमें बहुत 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 ऊर्जा मिलती है। जय हिंद, जय भारत।